नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। chirag paswan की पार्टी लोजपा रामविलास के नेता अब उनकी पार्टी छोड़ BJP में जाना मुनासिब समझ रहे हैं। पिछले दिन BJP ने chirag paswan को जोर का झटका दिया है। आपको बताएं कि आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर BJP अब बिहार में पूरी जोर शोर के साथ तैयारी करने में जुट गई है और जो बिहार के नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं सम्राट चौधरी, उनके नेतृत्व में और ऊर्जा के साथ बिहार प्रदेश यानी बिहार BJP जोर शोर के साथ लोकसभा चुनाव को लेकर कमर कसते दिखाई दे रही है और उसके लिए अन्य पार्टियों से भी नेताओं को BJP में शामिल कराया जा रहा है। जब से सम्राट चौधरी ने बिहार में कमान संभाली है, बिहार BJP को मजबूत करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं। और पिछले दिन लोजपा के पूर्व प्रत्याशी मृणाल शेखर ने BJP का दामन थाम लिया। मृणाल शेखर के बारे में आपको बताएं तो 2020 विधानसभा चुनाव से पहले ये BJP में ही थे, लेकिन 2020 विधानसभा चुनाव के दौरान इन्होंने लोजपा का दामन थामा था, यानी chirag paswan की पार्टी में चले गए थे और बांका के अमरपुर विधानसभा सीट से इन्होंने लोजपा के टिकट पर चुनाव भी लड़ा था। बहुत दमखम के साथ चुनाव लड़ा। उस चुनाव में जयंत राज जो जेडीयू के उम्मीदवार थे उन्हें जीत मिली थी, चौवन हजार वोट मिले थे। कांग्रेस उम्मीदवार को इक्यावन हजार वोट मिले थे, जबकि लोजपा के टिकट पर लड़ने वाले मृणाल शेखर को लगभग चालीस हजार वोट हासिल हुए थे, यानी कड़ी टक्कर उन्होंने अमरपुर विधानसभा सीट पर दी थी और अब तक वो लोजपा में ये बने हुए थे। लेकिन पिछले दिन इन्होंने, अ, BJP में शामिल होना मुनासिब समझा और इनके साथ कई और नेता कार्यकर्ता भी BJP में शामिल हुए। इसके अलावा आपको बताएं कि Pappu Yadav की पार्टी जन अधिकार पार्टी की नेत्री रानी चौबे भी BJP में शामिल हो गई। पिछली बार Pappu Yadav ने इन्हें भागलपुर से उम्मीदवार बनाया था, लेकिन इनका, अ, नामांकन जो है किसी कारणवश रद्द हो गया था। अब इन्होंने भी, अ, BJP का दामन थाम लिया। इन दोनों नेताओं के साथ और भी कई जो इनके समर्थक थे वो भी, अ, BJP में शामिल हो गए। तो बिहार की राजनीति में BJP अपने कुनबे को बढ़ाते दिखाई दे रही है। लोकसभा चुनाव से पहले लगातार ये देखने को मिल रहा है। हाल ही में हमने देखा कि आरसीपी सिंह जो कभी nitish kumar के बेहद करीबी थे, उन्होंने भी, अ, BJP का दामन थाम लिया। इसके अलावा जेडीयू के पूर्व प्रवक्ता अजय आलोक भी BJP में शामिल हुए, हुए। जेडीयू की पूर्व प्रवक्ता एक और सुहेली मेहता भी BJP में शामिल हो गई। तो जेडीयू छोड़ के, अ, नेताओं का BJP में आना तो लगा हुआ है, लेकिन इसी के साथ ही chirag paswan की पार्टी के भी जो नेता हैं, जिन्होंने पिछले विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था, वो भी अब उस पार्टी को छोड़कर, chirag paswan का साथ छोड़कर BJP में शामिल होते दिखाई दे रहे हैं। वैसे भी आपको मालूम होगा 2020 विधानसभा चुनाव के दौरान कई BJP नेताओं का टिकट कट गया था, तो उन्होंने लोजपा के टिकट पर चुनाव लड़ा था और बहुत ज़्यादा डैमेज जो है वो जेडीयू को किया था। लेकिन अब ये तमाम पुराने नेता जो कि लोजपा के टिकट पर चुनाव लड़े थे, लेकिन BJP में पहले हुआ करते थे, अब एक बार फिर से इनकी घर वापसी होते दिखाई दे रही है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।